परिचय विवेक को संत्रे बहुत पसंद हैं वह अपने पापा के साथ फलों के बाजार से संत्रे खरीदने आया हुआ है वह देखता है कि एक दुकानदार हर थेले में दस संत्रों को रखकर बेच रहा है उसके पापा विवेक के लिए तीन थेले खरीदते हैं बच्चों, इस अध्याय में आप दहाई द्वारा गिने दी तथा समों बनाना जानेंगे आओ सीखें 21 से 99 तक की संख्या बनाना संख्याओं को बनाने और गिनने के लिए अबैकस का प्रयोग करना 21 से 30 तक की संख्याओं पके हुए टमाठरों की इन दो टोक्रियों को देखें प्रती एक टोक्री में दस टमाठर रखे हुए है इस प्रकार से हमारे पास दस के दो समों है इसका मतलब है कि हमारे पास 20 टमाठर है यह एक खाली टोक्री है चलो, हम इसके अंदर एक टमाटर रख देते हैं हमारे पास दो दहाई और एक इकाई अर्थाथ 21 टमाटर है तीसरी टोकरी में एक और टमाटर रख देते हैं अब हमारे पास दो दहाई और दो इकाई अर्थाथ 22 टमाटर है इसी प्रकार दो दहाई और तीन इकाई मिलकर तेईस होते हैं दो दहाई और चार इकाई मिलकर चौबीस होते हैं दो दहाई और पांच इकाई मिलकर पच्चीस होते हैं दो दहाई और छे इकाई मिलकर चबीस होते हैं दो दहाई और साथ इकाई मिलकर सत्ताईस होते हैं। दो दहाई और दस इकाई मिलकर तीन दहाई अर्थात तीस होते हैं। 30 से 40 तक की संख्याएं। अब क्या आप बता सकते हैं कि यहां कितने संत्रे हैं? जी हाँ, यहां तीन अलमारिया हैं, प्रतेक अलमारी में दस संत्रे हैं, अथा यहां तीस संत्रे हैं. चलो, अब हम टोकरी से एक संत्रा उठा कर चौथी अल्मारी में रखतेते हैं। अब हमारे पास तीन तहाई तथा एक इकाई संत्रे हैं। अर्थाद 31 संत्रे हैं। अब चौथी अल्मारी में हर बार एक-एक संत्रा रखते हैं। 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49 आखरी संद्रा रखते हैं अब दहाई के चार समों हैं जिसका अर्थ 40 है 40 से 50 तक की संख्याएं आओ, अब हम इस तालिका को पूरा करते हैं चार दहाई और एक इकाई मिलकर 41 संख्या बनाते हैं चार दहाई और दो इकाई मिलकर 42 होते हैं चार दहाई और तीन इकाई मिलकर 43 होते हैं चार दहाई और चार इकाई मिलकर 44 होते हैं चार दहाई और पांच इकाई मिलकर पेंतालीस होते हैं. चार दहाई और छे इकाई मिलकर छे आलीस होते हैं. चार दहाई और पांच इकाई मिलकर पांच दहाई और दस इकाई मिलकर पेंतालीस होते हैं. चार दहाई और छे इकाई मिलकर पेंतालीस होते हैं. चार दहाई और दस इकाई मिलकर असी होते हैं. अबेकस पर संख्याई. हम अगली पंक्ती का प्रयोग करते हैं. इस अबेकस में इकाई वाली पंक्ती में तीन केंदे हैं और दहाई वाली पंक्ती में दू केंदे हैं. इसलिए कुल संख्या तेईस है. इस अबेकस को देखो. इसमें इकाई वाले स्थान पर पंक्त केंदें और दहाई वाले स्थान पर चार केंदे हैं. इसलिए संख्या 45 है. हमने क्या चर्चा की? 10 के समोहों का प्रयोग करके हम 11 से 99 तक की संख्याएं बना सकते हैं. इबेकस का प्रयोग संख्याओं को बनाने तथा गिनने के लिए किया जाता है.